आप सभी साथियों को मेरे नमस्कार आज मैं हूं कि हमारे इसकी वेटिंग लिस्ट के बारे में बताने जा रही हूं तो आप सभी से अनुरोध है कि प्लीज मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करिए तता दोस्तों के साथ सेयर भी कीजिएगा आज हम बात करने जो वाले हैं वेटिंग लिस्ट पर तो सबसे पहले मैं एक question बता दू कि कुछ लोगों का ये रहता है कि आप गलत बोल रहे हूं वेटिंग लिस्ट नहीं आएगी तो जो लोग यह बोलते हैं कि वेटिंग लिस्ट नहीं आएगी तो वो जाकर इसके जो नोटिफिकेशन जो था जब ये फिल अप हुए थे वहां पर जाकर वो देख सकते हैं कि वहां पर इस पश्ट रूप से लिखाए कि 10% जो है वो आपकी जो है वो किसे जो है वेटिंग लिस्ट इसकी आएगी 10% यानि किसी सब्जेक्ट में 100 सीटे हैं तो उसमें से 10 सीट सीट पर जो है आपकी वेटिंग लिस्ट आनी है यानि या किसी में 500 है तो उसमें से 50 की वेटिंग लिस्ट आनी निस्चीत है तो पहला तो डाउट मैंने यह ही कली कर दिया आप दूसरे बात यह है कि बहुत से बच्चे जो है यह पूछते है writer बच्चे क्या भावे टीच लेकिन जो चीजे हैं वो मैं आपको बता रही हूँ जैसा की सुनने में आया है यह अनुमान से कह सकते हो या जो भी चीज समझ सकते हो तो ऐसा है ऐसा है कि आपका भी तो जोईनिंग का प्रोसेस चल रहाई जोईनिंग के बाद जो है फिर कुछ time भी दिया है इनोह ने तो लगबग आपका अगस्थतों इसी में पूरा निकल ही जाएगा जोलाई चली रहा है अगस्थतों cerv you निकल जाएगा तथा सप्टेंबर में ज जो है अगर जो है यह EMRS सोसाइटी जो है एक्टिव रही तो उम्मीद जताई जा रही है कि आपकी जो वेटिंग लिस्ट है वो सेप्टेमबर की लाश्ट में या अक्टूबर में आ जाएगी लेकिन कब जब EMRS जो है स्मूथली काम करेगा सही से अच्छे से लगातार वर सकते हैं लेकिन अगर सही तरह चांस काम किया तो अगर आप यह मान की चलो सेप्टेमबर अक्टूबर में आ जाएगी और अगर धीरे से किया और देना चाहता है तो नवंबर दिसंबर में आ जानी चाहिए तक आ जानी की पकी उमीद जताई जा रही है देखो और सब अगर सब्सक्राइब कर दर्नेवाद